बिवन्डी नीज से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाईने जरूए जर्वार्ण डूआए कि अइसब्रे ने जर्वार्ण रख्राइव कहा जा रही है और आज किया जमार्ण व्यूट वहत्र व्यूट यह महाथ सब्सक्राण प्रणनान है याने सबा जो बिकेसी में है महाविकास आगाडी की तरफ से इसके लिए आज हम भ्योंडी से कॉंग्रेस राश्रवधी कॉंग्रेस और सिउसेना यह तीनों मिलकर सब वहाँ पर बिकेसी में जा रहे क्या मैसेज देना जाएंगे आज का जो यह जो आज भाजब मोधी सरकार इनकी जो मनमानी चालू है उसके खिलाप महाविकास आगाडी एक हुए है उसमें सिउसेना एंसीपी और कॉंग्रेस यह मिलकर लड़ रहे हैं उनकसे जो आज महेंगाई देश में है बेरोजगारी ब होने वाली है BKC में आज हमारी महा आगाडी की तरफ से एक महा रली का आयोजन 2021 में रखा गया है जिसके औसर पर हुँरा कॉंग्रेस पुरी राष्टवादी पुरा सिउसेना और मैं समझता हूं इसी तरिफ राष्टवादी कॉंग्रेस और सिउसेना की जिम्मेदारी न जो ताना साही कर रही है उसके खिलाब ऐसे कारी करम जब भी हो वो चाहे कॉंग्रेस का हो कि सुषिना को हो सब को कंदे से कंदा मिला कि ऐसे मोर्चे को कामियाब बनाना चीए ताकि भाजपा सरकार को ये पता चले कि आज देश के अंदर जो रोजगारी से मर रहे लोग जो देश के अंदर चाही हुए जो आज लोगों को नोकरी नहीं मिल रही है इसके खिलाब ये मोर्चा रखा गया है और उसी में हम लोग सारे इपच्छ के लोग एक कट्टा होके बेकिसी में जा रहे हैं अपना विरोध दर्ज़ करने कारेक्रम माविकास अगाडी के तरफ से आज बेकिसी में रखा गया है समिधान की रख्शा करने के शितू से ये प्रोग्राम रखा गया और तीनों पार्टी यूनाइट होकर ये प्रोग्राम कर रहे है जिस तरीके से हम ये देख रहे हैं कि जो वो मौजूदा सरकार है पूरी तरीके से ये सरकार फेल हो चुकी है कोई काम नहीं हो रहा है युवाओं की बेरोजगारी उसी तरीके से बरकरार है लोगों को नाजाइस तरीके से परिशान किया जा रहा है महिलाओं की जो मामलाद होते हैं छेड़खानियां होती हैं उस पे कोई किसिम की कारवाई नहीं होती ये भाजब सरकार अपने लोगों को बचाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है और आने वाले दिनों में महाविकास आगाडी की सरकार पूरी ताकत के साथ महरास्ट में वापस लौट रही है और ये जो इनकी दादागिरी है जो ये पैसे के बलों पे सरकार को खरीदने और करने की कोशिचे करते हैं ये आने वाले दिनों में इनको इसका जवाब यहां की अवाम खुद अपनी वोटों की ताकत से देगी ये हमें पूरा विश्वास है और आज पूरी की पूरी भीवंडी शह में जमा हो रहे हैं और हम पूरी ताकत अपनी जो है इस सरकार के विरोध में दर्श कराने की कोशिच कर रहे हैं हाला कि उन्होंने इस लोगों को रोखने के लिए बहुत सारे हटकंडे अपनाने की कोशिच कर रहे हैं कहीं कहते हैं दवा 144 कहीं लगा दिया गया है कहीं बो पूरा नहीं होने देंगे और हम आज हमें उस कारेकरम में जाने से कहां हो रहा है कैसे हो रहा है कि देखिए बीकेसी में बेकिसे ग्राउंड पर महाविकास हगाडी की तरफ से एक बड़ी रैली रखी गई है और मुख्य उद्देश उसका यह है कि जिस आजादी के लिए ज य egentि दाएं ये समविधान को रौंदाद या रहा है समविधान की रक्षा नहीं हो रही है समविधान के विरुदं बारती जनता पार्टी और उसके काम कर रहे हैं इसको बचाने के लिए आज कॉंग्रेस पार्टी आपके जो है शिव शेना और राशवादी कॉंग्रेस पार्टी शिव शेना उठाक रेगुट यह तीनों पार्टियां पूरी ताकत के साथ जमा हो रहे हैं और एक चीज मैं कहना चाहता हूं कि महाविकास चोड़के यह जा रहा है वजा लेकिन कोई जाएगा नहीं अगला एलेक्शन इंशालला होतारा जो है महाविकास अगाडी एक साथ लड़ेगी के कहेंगे जो बीजेपी का आज पूरे देश में जो अत्याचार हो रहा है जो एजन्सियों के गहर वापर हो रहे हुसके खि लिए और पूरे लोग हम लोग हुआ विकी सिंग मैदान पे पहुच रहे हैं देखो वजरो मुट कारे करें इससे पहले भी आउंगरगाबाद में हुआ है जो माविकास अगड़ी की ताकत है वो पूरे महाराष्टन नहीं इस बहारत देश की सभी नागरी को ने देखिय है आज जो प्रोग्राम है वो ओकोन होने वाला है तो आज भी दाकत शागड़ी की ताकत है आप लोग की लाइकी नहीं है राज्य करने की यह खोगे की जो सरकार है बहुत जल्दी गिरने वाले अमारा महाविकास अगारी का जो एलाइंस है उसका बजरमूट उसका नाम दिया गया जो बिजली के कड़क के तरीके से आवाम के बीच में जाना है और बीजीपी को मुह तोड में नफरत का माहौल है उसके खिलाब बीजीपी के खिलाब हमको यह आवाम के बीच में हम जा रहें मैसेज दे रहे है पावार साहब ने आवहान किया है और जहनत पाटिल साहब हमारे महाराष्टा के अद्ज की एक ऐसी ताकत हमको बताना है जनता के बीच में जाना है कि पीजीपी और जो सिंध्य गुटकी है इनके अंदर मतलब घबराहाट और माहौल जो है जनता के बीच में जाए तो इनको जनता जो जूते से स्वाकत करें सर आज अभिकेसी में वज्रमुट का कारिकरम है जो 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 चेतरी पार्टी हमारी राष्ट्रवधी कॉंग्रेस पार्टी है इन सब को मजबूत करना पड़ेगा आज हमारा वज्रमुट जो है हमारा एक बहुत ही महत्पुल कारिकरम है इसके अंदर में हम लोग कारिकरम को कामियाब करने के लिए वहां जा रहे हैं और कहीं न कहीं महाराश के अंदर में बदलाव लाना है यह पब्लिक में दिख रहा है और आपने भी देखा होगा जहां जहां भी प्रोगाम हुए है जहां जहां भी election हुए वहाँ पर कहीं न कहीं बदलाव दिख रहा है और हम लोग बदलाव की सुरत में हम लोग जा रहे हैं बंबई के अंदर में एक भवय मोर्चे के कारेकरम में वज्रमुट में और इसमें पब्लिक का एक बहुत बड़ा हुजूम जो है वहाँ पर दिख झाल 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 झाल